हेलो, इस वीडियो में हम सीखेंगे Group के बारे में, Ungroup के बारे में और subtotal के बारे में। तो कभी-कभी हमारे पास बहुत सा डेटा दिया गया होता है और अगर हम उस सारे डेटा को एक Group में करना चाहते हैं तो एक Group में कर सकते हैं, या डेटा को अलग-अलग Group में करना चाहते हैं। जैसे यहाँ पे ये देखो पेन ड्राइव दिया गया है, अगर पेन ड्राइव को यहाँ पे हमने Group में करना है तो ये जो तीन पेन ड्राइव है इनको हम Group में कर सकते हैं, या कीबोर्ड यहाँ पे दिए गए हैं इनको Group में कर सकते हैं, या माउस यहाँ पे दिए गए हैं इनको Group में कर सकते हैं। तो इसको करने के लिए सबसे पहले हम ये सारे डेटा को Group में करेंगे। डेटा को सिलेक्ट करेंगे, ये देखो सारा डेटा सेलेक्ट किया। इसके बाद डेटा टैब पे जाएंगे और डेटा टैब पे जाने के बाद आउटलाइन Group में जाएंगे और यहाँ पे Group में जाएंगे। यहाँ पे Group पे क्लिक किया। Group पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे Group पे क्लिक करेंगे। Group पे क्लिक करने के बाद ये Group डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे दो ऑप्शन आएंगे, एक रोज़ में है एक कॉलम्स में है, कि ये सारा डेटा जो है रोज़ में करना है या कॉलम्स में करना है। तो इस सारे डेटा को हम रोज़ या कॉलम में कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम रोज़ लेंगे। यहाँ पे रोज़ पे क्लिक किया, इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो, ये देखो यहाँ से लेके यहाँ तक एक Group में हो गया है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जितना भी डेटा है इसको हम हाइड करना चाहें तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आउटलाइन Group में जाएंगे और यहाँ पे दिया गया है हाइड, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो सारा जितना भी यहाँ पे डेटा था ये सारा हाइड हो गया। अगर हम ये वापस देखना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे आउटलाइन पे जाएंगे और शो डिटेल यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो सारा डेटा यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये डेटा यहाँ से हाइड करे तो ये देखो माइनस यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये डेटा हाइड हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये डेटा हाइड हो गया। अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये प्लस का यहाँ पे सिंबल है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये डेटा वापस आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये वापस आ गया। तो इस तरह से हम इसको हाइड करना है तो हाइड कर सकते हैं या शो करना है तो शो कर सकते हैं। इसके बाद ये सारा डेटा एक Group में हो गया है। इसको अगर हटाना चाहते हैं, Ungroup करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, ये सारा डेटा सेलेक्ट करेंगे। ये सारा डेटा सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पे आउटलाइन Group में सेकंड ऑप्शन है Ungroup, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे Ungroup पे क्लिक करेंगे। ये देखो Ungroup, इसके बाद Ungroup यहाँ पे डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे रोज़ किसको Ungroup करना है, यहाँ पे रोज़ को करना है तो रोज़ पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक किया।
तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो जितना भी डेटा यहाँ पे सारा डेटा Group में हुआ था ये Ungroup हो गया है। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि केवल हम पेन ड्राइव इनको Group में करें तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, ये इसको सेलेक्ट करेंगे, ये सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद Group में जाएंगे। Group में जाने के बाद यहाँ पे Group पे क्लिक किया, इसके बाद Group डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, यहाँ पे रो पे क्लिक किया, इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो यहाँ पे पेन ड्राइव दिए गए हैं एक दो तीन, तो ये तीन पेन ड्राइव यहाँ पे Group में हो गए हैं। ये देखो यहाँ पे Group में हो गया है। अगर इन पेन ड्राइव को हम हाइड करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो माइनस यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो यहाँ से पेन ड्राइव जो है वो हाइड हो गया है। अगर वापस देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे। ये देखो प्लस पे क्लिक किया, यहाँ पे ये ओटीजी पेन ड्राइव यहाँ पे वापस आ जाएंगे। इसके बाद ये ओटीजी पेन ड्राइव ये Group में किया हुआ है, इसको हमने Ungroup करना है तो हम क्या करेंगे, इस ओटीजी पेन ड्राइव इनको सेलेक्ट करेंगे। ये सेलेक्ट किए, इसके बाद Ungroup पे गए, Ungroup पे जाने के बाद यहाँ पे Ungroup यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे Ungroup डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, यहाँ पे रोज़ इसके ऊपर क्लिक किया, इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ से ये Ungroup हो गया है। तो इस तरह से हम इसको यहाँ पे Ungroup कर सकते हैं। तो इसी तरह से हम इसको कीबोर्ड को भी Group में कर सकते हैं और माउस को भी Group में कर सकते हैं। इसके बाद आगे हम करेंगे subtotal. तो subtotal क्या होता है, सपोज करो ये हमारे पास ये देखो पेन ड्राइव है, ये तीन पेन ड्राइव है, दो कीबोर्ड है, यहाँ पे ये चार माउस है, ये देखो वन टू थ्री फोर, ये चार माउस है यहाँ पे। तो ये जो यहाँ पे पेन ड्राइव दिए गए हैं इनका अमाउंट जो है यहाँ पे ये दिए गया है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये पेन ड्राइव का अमाउंट ये अलग से सम होके इनका आए, कीबोर्ड का ये जो अमाउंट है इनका सम अलग से होके आए, ये माउस है इनका सम यहाँ पे अलग होके आए, तो इसके लिए हम यहाँ पे subtotal का यूज़ करेंगे। तो subtotal का यूज़ करने के लिए हम सारे ये डेटा को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो सारा डेटा ये सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद subtotal पे जाएंगे। subtotal पे क्लिक करने के बाद ये subtotal डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे दिया गया है पहले एट ईच चेंज इन, तो यहाँ पे ये देखो मोर बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम इसको सेलेक्ट करेंगे डिवाइस नेम, यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे हमने क्या करना है, इनका सम करना है, तो हम यहाँ पे सम पे क्लिक करेंगे। सम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम क्या करना चाहते हैं, अमाउंट का सम यहाँ पे करना चाहते हैं, तो हम ये अमाउंट के ऊपर इसको चेक करेंगे। ये देखो जो अमाउंट इसको चेक किया, ये अमेज इसको अनचेक किया, तो ये अमाउंट पे हमने इसको चेक करके रखा। तो रखने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो सभी का subtotal होके यहाँ पे आ गया। ये देखो यहाँ पे तीन ओटीजी पेन ड्राइव थी, ये देखो तीन ओटीजी पेन ड्राइव, इनका यहाँ पे टोटल होके आ गया ट्वेंटी सेवन हंड्रेड। दो यहाँ पे कीबोर्ड है, ये फोर्टीन हंड्रेड। इसके बाद यहाँ पे माउस दिए गए हैं सिक्सटीन हंड्रेड। इसके बाद ग्रैंड टोटल यहाँ पे फिफ्टी सेवन हंड्रेड ये यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से यहाँ पे हम सब टोटल निकाल सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि केवल हम ओटीजी पेन ड्राइव का सब टोटल ही देखें तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे ओटीजी पेन ड्राइव का केवल हमें टोटल यहाँ पे दिखाई दे रहा है, बाकी यहाँ से हाइड हो गया है। अगर हम इसको चेक करना चाहते हैं तो प्लस पे क्लिक करेंगे, ये वापस यहाँ पे आ जाएगा। इसी तरह अगर कीबोर्ड का हम सब टोटल देखना चाहते हैं तो यहाँ पे माइनस पे क्लिक करेंगे, ये देखो कीबोर्ड का टोटल यहाँ पे आ जाएगा, बाकी हाइड हो जाएगा। अगर वापस सारा देखना है तो हम यहाँ पे प्लस पे क्लिक किया, ये वापस सारा यहाँ पे आ जाएगा। इसी तरह अगर माउस का टोटल देखना है तो हम क्या करेंगे, माइनस पे क्लिक करेंगे, ये देखो माउस का टोटल यहाँ पे आ गया है। अगर सारा देखना है तो हम फिर यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, ये सारा यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो माउस, ये चार माउस है और ये इनका टोटल है और ये ग्रैंड टोटल यहाँ पे आया हुआ है। अगर हम ये चाहते हैं कि सभी का हमने सब टोटल ही देखना है तो हम यहाँ पे माइनस पे क्लिक करते जाएंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, तो ये देखो ओटीजी पेन ड्राइव इसका टोटल यहाँ पे आ गया, कीबोर्ड टोटल यहाँ पे ये आ गया, माउस का टोटल यहाँ पे आ गया और ये ग्रैंड टोटल यहाँ पे आ गया। अगर हम वापस सभी का देखना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे। ये देखो, तो ये देखो सभी यहाँ पे वापस आ गए। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जितना भी यहाँ पे सब टोटल हमने अप्लाई किया हुआ है इसको हटाना है तो हम क्या करेंगे, ये डेटा को सिलेक्ट करेंगे। ये सारा डेटा हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पे आउटलाइन Group में subtotal में जाएंगे। subtotal पे जाने के बाद ये subtotal डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे दिया हुआ है रिमूव ऑल, यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर सभी का subtotal हटाना है तो हम यहाँ पे रिमूव ऑल पे क्लिक करेंगे। रिमूव ऑल पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो subtotal हमने अप्लाई किया था यहाँ से ये हट गया और वापस उसी पोजीशन में ये सारा डेटा आ गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे Group का यूज़, Ungroup का यूज़ और subtotal का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने Group, Ungroup और subtotal कैसे किया जाता है इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।